मैंने आप सब से काफी बार बोला है कि हिंदुस्तान में लोक तंत्र पर आक्रमन हो रहा है और इसका हमको हर रोज नए नए उधारन मिल रहे हैं सवाल मैंने एक ही पूछा था फाउंडेशन पर जाता हूँ अदानी जी की शेल कंपनीज है अदानी जी की शेल कंपनीज है उसमें बीस हजार करोड रुपिया किसी ने इन्वेस्ट किया अदानी जी का पैसा नहीं है का पैसा नहीं है अदानी जी का इंफरस्ट्रक्चर बिजनिस है पैसा किसी और का है सवाल ये है ये जो बीस हजार करोड रुपे हैं ये किसके हैं ये सवाल मैंने पूछा मैंने पार्लिमंट हाउस में प्रूफ देखे जो मीडिया रिपॉर्ट से मैंने निकाला अधानी जी और नरेंदर मोदी जी के रिष्टे के बादे में डीटेल में बोला रिष्टा नया नहीं है रिष्टा पुराना है जब नरेंदर मोदी जी गुजरात के सीम बने थे तब से रिष्टा है और उसके बहुत सारे पबलिक प्रूफ है हवाई जहाज में मैंने फोटो दिखाई नरेंदर मोदी जी बड़े कमफर्ट में बैठे हुए थे अपने दोस अपने मित्र के साथ पार्लिमंट में मैंने दिखाई ये सवाल मैंने पूछा फिर मेरी स्पीच को एक्सपंज किया गया मैंने स्पीकर को डीटेल चिट्थी लिखी पॉइंट बाइपॉइंट कि मैंने कहा कि एरपोर्ट अदानी जी को रूल बदल के दिये गए है ये लीजिए रूल की कॉपी उसको बदला गया है चिट्थी लिखी कोई फरक नहीं पड़ा फिर मेरे बारे में मंत्रियों ने पार्लिमंट में जूट बोला बोला कि मैंने विदेशी ताकतों से मदद मांगी मैंने ऐसी कोई बात नहीं किये मैंने कहा स्पिकर से मैंने जाके कहा स्पिकर सर पार्लिमंट का नियम है कि अगर किसी मेंबर पर कोई कोई अरू एक्यूदेशन लगाता है तो उस मेंबर को जवाब देने का हक होता है मैंने एक चिट्थी लिखी उस चिट्थी का जवाब नहीं आया दूसरी चिट्थी लिखी उस चिट्थी का जवाब नहीं आया फिर मैं स्पिकर के चेंबर में गया मैंने स्पिकर सर से कहा स्पिकर सर ये कानून है ये रूल है इन्होंने जूटा अरोप लगाया है मुझे आप बोलने क्यों नहीं दे रहे हैं स्पिकर सर मुस्कुराते हैं कहते हैं मैं नहीं कर सकता और फिर उसके बाद आपने सबने देखा क्या हुआ सवाल पूछना मैं बन नहीं करूँगा नरेंदर मोदी जी का अधानी के साथ क्या रिष्टा है और बीस हजार करोड रुपे किस के हैं मैं पूछता जाओंगा मुझे कोई डर नहीं लगता है इन लोगों से और अगर ये सोचें कि मुझे डिस्कॉलिफाई करके धमका के जेल में डालके मुझे बंद कर सकते नहीं मेरी वो हिस्ट्री नहीं है मैं हिंदुस्तान के लोगतंत्र के लिए लड़ रहा हूँ और मैं हिंदुस्तान के लोगतंत्र के लिए लड़ता रहूंगा किसी चीज से नहीं ड़ता हूँ ये सच चाहिए